हेलो दोस्तों, स्वागत है सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Whistle Blower policy किसे कहते हैं, इसकी ज़रूरत क्या है, और लास्ट दो टॉपिक्स आज हम Whistle blowing के समझेंगे कि इसके फ़ायदे और इसकी प्रॉब्लम्स क्या-क्या हो सकती हैं कंपनी के अंदर। तो चार टॉपिक्स हैं आज के हम कवर करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको इसके नोट्स तो यहाँ पे स्लाइड्स के वे में मिलेंगे, इसके अलावा आपको कोई और नोट्स चाहिए किसी भी और COMMERCE SUBJECT से रिलेटेड, आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको उस चैनल का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अब दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि सबसे पहले Whistle Blower policy किसे कहते हैं। तो Whistle Blower policy क्या है? It is a document that contain a company's commitment to whistle blowing. एक ऐसी पॉलिसी, मतलब पॉलिसी क्या है कि एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें कंपनी की कमिटमेंट होती है Whistle blowing को करने की। It provides a guideline about the process and procedures to be followed by whistle blower, the protection available to them and the actions the company processes to take on the disclosures made by whistle blower. इसमें क्या होता है, इसमें गाइडलाइन लिखी गई होती है कि क्या प्रोसीजर और क्या प्रोसेस फॉलो करेंगे Whistle blower ताकि उन्हें प्रोटेक्शन मिले और एक्शन ले ले कंपनी उनकी जो डिस्क्लोजर्स किए गए हैं उनके खिलाफ। यानी सीधी सी बात है, Whistle blower जो जो कहेंगे या Whistle blower क्या एक, एक पॉलिसी जिस एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें गाइडलाइंस दी जाती हैं कि क्या क्या फॉलो करके इस गलत चीज़ को रोका जा सकता है। ठीक है, तो ये तो हो गया मीनिंग कि Whistle Blower policy किसे कहते हैं। अब इसकी ज़रूरत क्या है, तो ज़रूरत पर आपके सामने लिखा है कि several corporate frauds have come to light through whistle blowing. कई कॉर्पोरेट फ्रॉड्स भी सामने आए हैं Whistle blowing के होते हुए, सबसे पहली ज़रूरत। तो इसलिए therefore a formal policy on whistle blowing is useful mechanism for the uncovering misbehaviour on the part of employee. अगर कुछ गलत हो रहा है एम्प्लॉय के रिगार्डिंग तो उस चीज़ को रोकने के लिए जो Whistle blowing है that is a very important role, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। It prevents blowing up of the misdoing, ये हमें बता देता है, ये बचाता है हमें कि जो मिसडूइंग्स हो रही हैं, जो गलत चीज़ें हो रही हैं, उसको ब्लो अप करने में, यानी ब्लो अप मीन्स गलत चीज़ों को फैलाने में और आपको उस चीज़ों से बचाने में मदद करता है। It helps to reduce corporate losses, losses due to theft, violation of rules and regulations and other unethical practices. किसी कारण के मतलब कि हम क्या कर सकते हैं Whistle blowing से, कॉर्पोरेट लॉसेस, जितने भी कॉर्पोरेट लॉस होने वाले हैं, जैसे कि थेफ्ट के कारण आया कोई लॉस, वायलेशन हुई है रूल्स की, कोई आपको रेगुलेशंस की मतलब वायलेशन हुई है, या कोई भी एथिकली कंडक्ट नहीं किया गया कोई चीज़ को, उन चीज़ों से बचने के लिए या उन चीज़ों को कम करने के लिए Whistle blowing की जा सकती है।
तो ज़रूरत पता लग गई आपको कि Whistle blowing कहाँ कहाँ कब कब कैसे कैसे यूज़ की जा सकती है, ठीक है। तो ये तो हो गए अब आपके सामने दो टॉपिक्स कि Whistle Blower policy किसे कहते हैं और इसकी ज़रूरत और इसकी दैट इज़ आपके सामने नीड। अब आपके सामने लिखा है दैट इज़ एडवांटेजेस किसे कहेंगे हम। An insider has first handed information compared to an external investigate agency, therefore he may be able to supply clinching evidence for the pinning down the guilty. देखो जी, Whistle, Whistle blowing क्या करता है, इसमें क्या होता है, जो इनसाइडर होता है वो first handed information external investigate agency को दे देता है और देन वो अपने इस एविडेंस को आगे लेकर बढ़ते हैं और इस चीज़ को चेक करते हैं। तो पहला फ़ायदा क्या हुआ, Whistle blowing एक ऐसा कंसेप्ट है जो लोगों को जागरूक कराता है या जो एक गलत चीज़ के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने में मदद करता है, ठीक है। सेकंड आता है an insider may give early warning single signal which may be help about corruption. देखो जी, करप्शन से बचने के लिए भी आपके पास मतलब एक कह लो कि Whistle blowing एक इंसाइडर को वार्निंग सिग्नल दे देता है कि कुछ गलत हो रहा है, कुछ करप्शन जैसा काम हो रहा है, तो आप इससे बच जाएं। तो Whistle blowing की मदद से क्या-क्या फ़ायदा हुआ, पहला तो इंसाइडर अपनी इंफॉर्मेशन को बाहर तक पहुंचा सकता है, बच सकता है इन चीज़ों से। दूसरा, इंसाइडर को एक वार्निंग सिग्नल भी मिल जाता है कि कुछ अगर गलत हुआ है, करप्शंस हुई हैं, तो उन्हें कैसे रोका जाए, ठीक है जी। एंड, uh, इसके बाद आता है protection whistle blower may may deter corrupt behaviour by others. इससे Whistle blower को भी बचाया जा सकता है, प्रोटेक्टिंग Whistle blower, ठीक है जी। May deter corrupt corrupt behaviour by others, कि जो भी करप्ट बिहेवियर हो रहा है उससे Whistle blower को भी हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। यानी जिसने भी वो Whistle blowing की है, गलत होते हुए रोकना है जिसने, उसको बचाया जा सकता है उस चीज़ से कि जो गलत होने वाला है। तो पहला फ़ायदा क्या था कि इंसाइडर को मदद मिल जाती है कि वो बाहर तक अपना, अपना जो रॉन्ग डूइंग है उसे पहुंचा सकता है with the help of whistle blowing. दूसरा, वार्निंग सिग्नल मिल जाता है। और तीसरा, जो भी करप्ट बिहेवियर जिसके साथ हो रहा है उसे हम बचा सकते हैं। इसके बाद आपका आता है कि ये आपकी क्या का है, that is enhances corporate social responsibility, C S R को बढ़ाता है। देखो जी, अगर आप कंपनी में काम कर रहे हो और कंपनी में एक Whistle blower आ गया है, तो Whistle blower ने क्या किया, रॉन्ग डूइंग के खिलाफ एक्शन लिया, तो ऑटोमेटिकली उससे क्या हुआ, आपकी आवाज़ बाहर तक गई, कंपनी ने अपना काम जो करना है वो अच्छे से किया और इससे एक बिहेवियरल आया, यानी इससे एक सी एस आर आपके कंपनी में नज़र आई, यानी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की सबके साथ मिलजुल कर काम किया जाता है और सोसाइटी को बचाने के लिए भी काम किया जाता है, या ये कंपनी सोसाइटी को बचाने के लिए अपना काम और योगदान दे रही है, तो इससे भी फ़ायदा हो गया कंपनी को, ठीक है।
और यानी Whistle blowing की मदद से। और लास्ट आता है इंक्रीज शेयर होल्डर्स कॉन्फिडेंस। देखो अगर Whistle blowing करोगे तो उससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली शेयर होल्डर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा कि इस कंपनी में कुछ भी गलत होने से पहले ही रोक दिया जाता है, या कुछ भी गलत अगर हो तो उसके खिलाफ प्रॉपर एक्शन लेके उनको बचाया जाता है। तो इससे शेयर होल्डर्स को सेफ्टी और एश्योरेंस मिलती है। ठीक है जी। सो ये आपके सामने आपके जो मेन एडवांटेजेस थी वो मैंने करवा दी। अब आपके सामने कुछ दो तीन प्रॉब्लम्स आती हैं जो Whistle blowing के करे मतलब प्रॉब्लम्स लेकर आती हैं। यानी Whistle blowing क्या क्या प्रॉब्लम लेकर आती है। Number one, in an organization whistle blowing breaks the unwritten code of silence which expect every employee to be loyal to the others. देखो जी, Whistle blowing कोई भी पर्सन किसी भी समय जैसे तैसे मर्जी कर सकता है। यानी अगर आप सपोज करो, अगर आप चाहते हो कि अब कुछ ना हो तो उसी समय कुछ हो जाए। यानी Whistle blowing एक ऐसी चीज़ है जब मर्ज़ी हो सकती है, यानी जब मर्ज़ी किसी का भी, अगर किसी को भी कुछ गलत लगा तो वो किसी समय भी उसके खिलाफ एक्शन लेने के लिए विसल ब्लो कर सकता है। यानी अनरिटन, इसमें कोई ऑफिशियल आपकी कंडीशंस फुलफिल नहीं की जा सकती, इसमें साइलेंस को एकदम से ब्रेक डाउन कर दिया जाता है जब कुछ लगे। तो इसका मतलब क्या है कि इसमें कुछ भी आप मेंटेन नहीं कर सकते। नंबर वन प्रॉब्लम ये आ जाती है। Number two, officially encouraged whistle blowing may discourage corrupt behaviour which will also discourage initiative and the willingness to take bold and quick decisions. देखो जी, बेशक आपने करप्शन को रोकने के लिए Whistle blowing की है या बहुत सारी प्रॉब्लम्स को रोकने के लिए Whistle blowing कर रहे हो, दैट्स अ गुड, लेकिन उससे क्या हो रहा है, Whistle blowing जब भी आप करते हो तो जो भी गलत चीज़ों को तो रोकने के लिए कर दिया, लेकिन उसके साथ साथ कई बार जो इनिशिएटिव्स भी आपको मिलने वाले होते हैं वो भी चले जाते हैं, और जो डिसीजंस हमने लेने होते हैं वो भी एट अ टाइम उस समय सही नहीं रहते, या फिर आप अच्छे से सही टाइम पे डिसीजंस भी नहीं ले पाते जब भी Whistle blowing होती है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये भी प्रॉब्लम आ गई। और एक लास्ट आपके सामने आता है कि after the whistle blowing case has been justified the honest whistle blowers has to be face mentally agony. देखो जी, Whistle blower बेशक जिसने Whistle blowing कर दी है, लेकिन बेशक अगर कोई केस फाइंड आउट हो भी गया या केस अच्छे से निकल भी गया, जस्टिफाइड भी हो गया, लेकिन जो Whistle blower है उसके माइंड में एक तरीके का डर ही लगा रहता है कि एक बार अगर ऐसा हुआ तो आने वाले समय में कुछ और ना हो जाए, या जिसके साथ मतलब जिसने भी वो गलत चीज़ कही की है, अगर Whistle blower ने उसके खिलाफ एक्शन लिया तो कहीं आने वाले समय में उसके साथ कुछ ऐसा ना हो जाए, यानी एक मेंटल स्टेटस उसका बदल जाता है, तो प्रॉब्लम उसे क्रिएट होती है। तो Whistle blowing की मदद से आ, क्या क्या हुआ, Whistle blowing की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। तो there are three problems, five advantages, need आपकी हो गई, Whistle blower policy हो गई। ठीक है दोस्तों, तो मेरे ख्याल से वीडियो में आज के लिए इतना ही है, और जो Whistle blowing का टॉपिक है वो भी आपके लिए मतलब ख़त्म हो जाता है यहाँ पे। तो अगर आपको कोई नोट्स चाहिए पार्ट वन पार्ट टू के भी आपको मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है टेलीग्राम चैनल की, वहाँ से आप ले सकते हो पीडीएफ।
तो वीडियो में आज के लिए इतना ही है दोस्तों। वीडियो समझ आ गई है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। कहीं पे प्रॉब्लम है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। तो दोस्तों आज की मेरी इस वीडियो में इतना ही है। That's it, thank you very much.